हेलो दोस्तों, मैं रंजन कुमार इस वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग जानेंगे घर का जो बिजली का बोर्ड होता है उसी का वायरिंग करना। तो देखिए, इस बोर्ड में जो लगा हुआ है एक फ्यूज है, एक इंडिकेटर है और ये दो स्विच इधर है, दो स्विच इधर है और एक पंखे का कंट्रोलर है और एक सॉकेट है। तो इतना चीज़ का वायरिंग करना आज जानेंगे। एक बात और, ये फ्यूज जो है, फ्यूज कितने लोड पे कितने का फ्यूज लगाया जाता है वो अगर आपको नहीं पता है तो एंड स्क्रीन में वीडियो मिल जाएगा, वो ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा तो पता चल जाएगा। तो चलिए इसका वायरिंग करते हैं। तो वायरिंग जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि ये जो स्विच, दो स्विच इधर है, दो स्विच इधर है, सबका ये एक एक पॉइंट जो है इसको आपस में चारों स्विच का एक एक पॉइंट आपस में कनेक्ट कर लेंगे। तो देखिए मैंने चारों स्विच का आपस में कनेक्ट कर लिया। उसके बाद ये एक वायर लेके फ्यूज से इंडिकेटर में एक वायर कनेक्ट कर लेंगे और यहीं से फ्यूज से एक वायर इधर स्विच का चारों जो कनेक्ट किया है आपस में पॉइंट को वहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ जो खाली एक स्विच का खाली जो पॉइंट था वहाँ से एक वायर लेके और ये सॉकेट के एक पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे और इधर इंडिकेटर के एक पॉइंट से यहाँ दूसरे सॉकेट के दूसरे पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। ये पंखे का जो कंट्रोलर है इसमें दो वायर निकलता है, तो इसके एक कंट्रोल वायर को ये स्विच में कनेक्ट कर देंगे, जो कि ये पंखे के स्विच का काम करेगा और ये कंट्रोल का काम करेगा, और ये वायर को पंखे से कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए मैंने ये खाली वाले पॉइंट में एक वायर को कनेक्ट कर दिया कंट्रोलर का और दूसरे वायर को ये पंखे से कनेक्ट कर दिया। अब ये जो खाली पॉइंट है इस स्विच का, इसको इस बल्ब से कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए ये खाली वाले का मैंने इस बल्ब के एक पॉइंट को कनेक्ट कर दिया। उसके बाद इस ये जो स्विच बच गया एक पॉइंट खाली, इसको इसके एक पॉइंट, इस बल्ब के एक पॉइंट से कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ मैंने कनेक्ट कर दिया, तो ये सबको कनेक्ट कर दिया। अब ये सबको एक एक वायर को न्यूट्रल कनेक्ट करेंगे। फेस को पहले फ्यूज़ में देते हैं, फ्यूज से होके ही इंडिकेटर में और सारे स्विच में देंगे, ताकि जब भी इधर कोई शॉर्टिंग हो तो ये फ्यूज़ कट जाए और इधर कोई आग लगने की जो प्रॉब्लम आता है वो ना आए, या इधर कोई काम करना हो, स्विच बदलना हो या कंट्रोलर बदलना हो, कोई भी काम करना हो तो ये फ्यूज निकाल के, और ये फ्यूज निकालेंगे तो यहाँ इंडिकेट करना, जो लाइट इंडिकेट करता है वो बंद हो जाएगा। इसका मतलब कि इधर का करंट ख़त्म हो गया, तो इधर काम करना होता और फिर लगा देते हैं।
तो फ्यूज एक तरह से सुरक्षा करता है। उसके बाद ये न्यूट्रल जो है, तो न्यूट्रल का एक वायर लेंगे और यहाँ से पंखे से इस न्यूट्रल में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद एक वायर लेके यहाँ से इस बल्ब में कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ से लेके एक बल्ब में कनेक्ट कर दिया। उसके बाद फिर ये बल्ब को यहीं से न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए यहाँ से मैंने न्यूट्रल कनेक्ट कर दिया इस बल्ब को। अब एक यहीं से यहाँ पे इंडिकेटर को कनेक्ट कर देंगे एक वायर। तो अब ये इंडिकेट करेगा और यहाँ से न्यूट्रल सॉकेट को मिल जाएगा। तब ये वायरिंग कंप्लीट हो गया। जैसे एक रूम में एक पंखा दो लाइट हो तो कौन सा लाइट कब जलाना है, दोनों जलाना है या तीनों चलाना है, जैसे मर्जी हम स्विच से ऑपरेट कर लेंगे इसको। तो ये फुल कंप्लीट हो गया वायरिंग। और एक बात ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे जो ये सॉकेट का तीसरा पॉइंट होता है ये अर्थिंग होता है। जैसे घर का होम अर्थिंग कराते हैं तो वो चीज़ ये होता है, जो होम अर्थिंग वाला तार ये वाले पॉइंट में, तीसरे पॉइंट में जो ऊपर होता है सॉकेट में, उसमें कनेक्ट कर दिया जाता है। तो इससे फ़ायदा यही होता है कि इसमें कोई सा भी उपकरण लगाएंगे, हो गया हीटर हो गया, फ्रिज हो गया, जो भी उपकरण हो, स्टेबलाइजर हो गया, तो कभी-कभी उसके बॉडी में करंट जो आने लगता है, तो ये जो अर्थिंग, होम अर्थिंग का वायर जो इसमें लगा होता है, तो इसके थ्रू वो करंट वापस हो जाता है और करंट नहीं लगता है हम लोग को, जैसे बॉडी में करंट आता है वो। तो इसका फ़ायदा यही होता है होम अर्थिंग का। और एक बात ध्यान रखें दोस्तों, जब भी होम अर्थिंग वाला जो वायर होता है वो ग्रीन वायर लगाएं, ग्रीन कलर का वायर लगता है। और न्यूट्रल और फेस में जो वायर लगता है, फेस में रेड और न्यूट्रल में ब्लैक लगाएं। तो थैंक यू दोस्तों। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग के समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।